अकोला में लगातार कोरोना मरीजों की संख्या बढ़ती चा रही है आज 9 मरीजों के नए मामले सामने आने के बाद कोरोना मरीजों की संख्या बढ़कर 64 हो गई सबसे बड़ी चौकाने वाली बात या है कि 7 लोगों की अब तक अकोला में कोरोना से मौत हो चुकी है जिसे देखते हुए अकोला जिलाधिकारी जितेंद्र पापडकर ने 4 और 5 मई को संपूर्ण लॉक्टाउन का एलान किया है इसमें सिर्फ मेडिकल और होस्पिटल को ही खोलने की अनुमती दी गई है इसके बाद भी 17 मई तक हर एक दिन के बाद संपूर्ण लॉक्टाउन अकोला में रहेगा ताकि कोरोना जैसी महमारी को अकोला में बढ़ने से रोका जा सके तरह से कोरोना पॉजिटिव की संक्यात लगतार बढ़ती जारी है और आज अकोला में 64 मामले किल अब तक आ चुके है जिसमें से 13 लोग अच्छे हो कर घर जा चुके है और साथ लोगों के अभ तक कोरोना से मौत हुई जिसमें ऐक आत्मत्तर का मामला भी शामिल है कोरोना पॉजिटिव का इसी के साथ आकोला में अभी एक्टिव क्वेसिव की संके 44 बताई जा रही है परशासन के ओर से तो ये एक चौकाने वाली बात आकोला के लिए इसी को देखते वे आकोला के जिला अधिकारी जितेंदर पापर करने एक एहलान के गोशने किये कि चार मई और पांच मई को आकोला में संपूर्ण लॉकडाउन होगा और इसके बाद लगता लॉकडाउन जब तक है जब तक एक दिन के आड़ इसी तरह का संपूर्ण लॉकडाउन आकोला में होगा ताकि इस महामारी को आकोला में रोकने से बचाया जा सके और किसी तरह से आक करोना के बढ़ते ग्राफ को लेकर अकोला प्रशासन चिंतित नजर आ रहा है और उनकी नेंद उड़ी हुई है इसे रोखने के प्रयास प्रशासन की ओर से किये जा रहे हैं लेकिन अब तक पूरी तरहा काम्याबी हाथ नहीं लगी है आइनेंट 24 के लिए अकोला से शाहिद इकबाल की रिपोर्ट